Hey everyone, welcome in Soni Educational Coaching Center. Today we are doing a new story, A Bee and a Dove. Bee means मधुमक्खी और Dove means पाख्ता. मधुमक्खी और पाख्ता. Once there was a bee. एक मधुमक्खी थी। It was very thirsty. ये बहुत प्यासी थी। It saw a pond. इसने एक तालाब देखा। It flew there. ये वहाँ पर उड़कर गई। It drank water there. इसने क्या किया? वहाँ पर पानी पी लिया। But it fell into the water. परंतु क्या हो गई? ये पानी के अंदर गिर गई। It was about to drown. ये क्या थी? बिल्कुल डूबने वाली थी। A dove was sitting in a tree. पेड़ पर क्या बैठी थी? एक पाख्ता बैठी थी। It saw the bee. इसने मधुमक्खी को देखा। And dropped a leaf. और इसने एक पत्ते को नीचे गिरा दिया। The bee came on the leaf. और जो मधुमक्खी थी वो किस पर आ गई? पत्ते पर आ गई। The bee was saved. मधुमक्खी क्या थी? सेव हो चुकी थी, अब वो बच गई थी उसकी जान। One day a hunter came to the forest. एक दिन क्या होता है, एक जो हंटर होता है, शिकारी होता है, वो जंगल में आता है। He saw the Dove, उसने पाख्ता को देखा। He wanted to kill it, और वो क्या करना चाहता था, पाख्ता को मारना चाहता था। The bee saw it, और मधुमक्खी ने उसे ऐसा करते हुए देख लिया। It stung on the arm of the hunter, उसने क्या किया, जो शिकारी था उसकी बाजू के ऊपर स्टंग मीन्स डंक चुभो दिया। The aim was missed, और जो उसका निशाना था वो चूक गया। The Dove flew away, और पाख्ता क्या हो गया, उड़ गया। The dove's life was saved, पाख्ता का जीवन बच गया। हर स्टोरी की तरह ये स्टोरी भी हमें एक मोरल देती है, एक शिक्षा देती है। Do good and get good. अगर आप किसी का अच्छा करोगे तो आपके साथ भी हमेशा अच्छा होगा। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का आइकन दबा लीजिए ताकि नए आने वाले वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और स्टोरी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you.